एपिसोड का स्टार्ट होता है और स्टार्ट में हमें एक ब्यूटिफुल सा परपल फ्लार दिखाय जाता है और तब ही हमें एक आवाज आती है जो कह रही थी क्या तुम बहुत जादा खुबसूरत बना चाहते हो क्या तुम अपने dreams को follow करना चाहती हो तो मैं तुम्हारी help कर सकता हूँ ये आवास जैसे कि उस purple magical floor से आ रही थी इसके बाद हमें एक लड़की दिखाए जाती है लैनमो जो कि कह रही थी लंबे-लंबे बाल हो, बहुत प्यारा सा face हो लेकिन मैं ऐसी नहीं हूँ मेरी classmate लड़की है, वो जादा प्यारी है अब लैनमो अपने एक friend को introduce करवाती है ये उसका classmate है उसके कहने के मताबिक ये काफी handsome boy है इस लड़के का नाम Lee Yoo है और ये आकर लैनमो से पूछता है कि तुम competition में इतनी जल्दी पहले क्यों आ गई हो अभी तो काफी जादा competition रहता था तुम्हें इसके लिए punish करना चाहिए चौलो मुझे कुछ खाना खिलाओ ये तुम्हारी स्वजा है उसके बाद वो जोर से उसका हाथ पकड़ता है और उसे लेकर जाने की कोशिश करता है तो यहां लैनमो कहती है मुझे बहुत बुरा लगता है जब कुछ मुझे लड़कों की तरह treat करता है मैं लड़की हूँ मुझे लड़कीं की तरह treat मात करो क्या तुम gently मुझे पकड़ नहीं सकते अब यहाँ लैन्मो दिन में सोचती है मगर आज ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला आज मेरे ड्रेस इतना ज्यादा प्यारा है कि इसे बहुत अच्छा लगेगा और तब ही वो खड़े होकर उसके सामने उसे कहती है Hello, look at my dress, मेरा dress देखो ली यू हमेशा उस पर हसा था और उसे लड़कों की तरह चीट कर रहा था मगर आज लैन्मो को लग रहा था कि आज ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला मगर ली यू जैसी उसका dress लिखता है वो बहुत ज़्यादा हिरान हो जाता है और फिर हसने लगता है यानिके फिर से वही सब कुछ अब वो हस्ते हस्ते उसे कहता है अरे ये तुमने क्या पहन लिया इस वज़ज़ से तुम वापिस आगी थी competition से प्लीज ऐसा dress दुबारा मत पहना और यहाँ लैन्मो बहुत ज़दा परेशान हो जाती है कि आज फिर से वही कोई मुझे प्यारा भी नहीं कहता एक्चिली में लैन्मो खुद को accept ही नहीं कर पा रही उसे खुद को accept करना चाहिए वो जैसी है वो वैसी ही प्यारी है उसका सर चक्राने लगता है और यहाँ लीज उसका मजाक बना रहा है प्लीज दुबारा ऐसा dress मत पहना यह dress पहन कर कभी भी किसके सामने मत जाना यह dress लड़कियों के लिए डिजाइन किया गया है लड़कों के लिए नहीं अब इसकी यह बात सुनकर लैनमो बहुत ज़दा घुसे में आ जाती है और इसे जोर का पंच मारती है और इसी सब में उसका dress पढ़ जाता है लेनमो बहुत जादा घुसे में आ जाती है अब नेक सीन में दिखाया जाता है जहां वो अपने घर वापिस जारी होती है और वो बहुत परेशान होती है कि आज का दिन भी अच्छा नहीं था सबने मेरा मजाग बनाया और तब भी वहाँ पर बारिश स्टार्ट हो जाती है बारिश बहुत जाधा तेज ती अब इसे किसी जगाप पर रुखना था जहां पर बारिश न आ हो इससे पना लेनी थी कहीं न कहीं पहें अब वहीं पेज से एक शौप नज़र आती है लैन मूज शॉप के अंदर चली जाती है और उसके अंदर इतनी प्यारी-प्यारी प्रोडक्स थी और वो देखकर हिरान थी कि यहाँ पर सभी ग्लास की प्रोडक्स है वो उने लेना चाहती थी लेकिन वो यह नहीं जानती थी कि यह शॉप ऊपन कब होती है इसी शॉप के अंदर उसे वो परपर फ्लार नज़र आता है जो कि हमें एपिसोट के स्टार्ट में दिखाया गया था अब तब ही वहाँ पी एक बूड़ी ओरत आ जाती है और आकर लैनमो से कहती है क्या तुम इससे लेना चाहती हो? लैनमो से कहती है नहीं मैं नहीं ले सकती क्योंकि मैं बहुत जादा घरीब हूँ इस पर वो बूड़ी ओरत उससे कहती है तुम बहुत जादा लगी हो कि तुम इस शॉप में आई हो और मैं तुम्हें ये फ्लार फ्री में दे रही हूँ लेनमो बहुत ज़दा खोश उड़ाती है क्या सच मैं आप मुझे की फ्री में दे रहे हैं और वो कहती है हाँ तुम इसे लेकर जा सकती हो यहाँ लेनमो उस फ्लार को लेकर खार आ जाती है वो बहुत ज़दा ठकी हुई थी और वो सोने लगती है और तब ही अपने फ्रेंड की पिक्चर देखती है और उस पर घुसा होती है कि तुम तो जाओ भार में और इसके बाद इसे वो ही फ्लार नजर आता है वो परपर फ्लार जू कि इस बूरी और उससे वो लेकि आई थी ये फलार लेकर लेन्मो एक मिरर की सामने खड़ी हो जाती है और खुद को देखती है तुम इतनी ज़्यादा प्यारी नहीं हो इसके बाद लेन्मो फलार अपने बालों में लगाती है और कहती है इसे लगाते हुए मैं काफी ज़्यादा नर्विस हूँ लेकिन जैसे ही वो इस लाओर को अपने बालों में लगाती है तब ही एक मिस्टीरियस किसम का मैजिक हो जाता है और लैनमो एक बहुत ही प्यारी सी लड़की में चेंज हो जाती है यहां लैनमो खुद को देखकर बहुत जादा हिरान थी यह मैं ही हूँ इतनी प्यारी लड़की बन गई हूँ मैं और वो हिरानी में ही नीचे भी गिर जाती है अब नेक्स दे लैनमो उसे शाप पे वापिस जाती है जहां पर वो बूरी ओरत थी वो उससे पूछना चाती थी कि यह फ्लॉर ऐसा कैसे है इसने मुझे बिल्कुल ही चेंज कर दिया है लेकिन जैसे ही वो उस शाप पे जाती है तो वहाँ पर शाप नहीं थी बलकि एक घर था जिसकी खिर्केयां भी तूटी हुई थी और वो समझ नहीं आ रहा था उसे कि यहां पर तो कल शाप थी वो कहां गई तब ही उसे लीजू नजर आता है और वो उसके पास जाती है तुम शापिंग के लिए मुझे अपने साथ लेकर नहीं गए और यहां लीजू तो उसे पेचानता ही नहीं और उससे कहता है क्या तुम मुझे से बात कर रही हो और दिली दिल में उस पे बहुत जादा घुसा हो रही थी और सोच रही थी कि यह मुझे बता कि उनी रहा कि एक प्यारी से लड़की को देख कर इसके क्या एक्स्प्रेशन्स हैं फिर लैनमो लीजू से कहती है क्या तुम मेरे साथ डिनर पर जाओगे वहाँ लीजू कोई आंसर नहीं कर रहा होता और ये गुश्य हो रही हो ते जल्दी बता ओ क्या तुम एक प्यारी लड़के की साथ डिनर पर जाओगे और फिर ली यू हा कर देता है कि ठीक है मैं तुमारे से डिलनर पे जाओंगा लेन्मो दिल में बहुत ज़ादा खूश हो जाती है और अब ये दोनों डिलनर पर चले जाते हैं यहां जब खाना आता है तो लेन्मो जल्दी से खाना खाने लगती है और उसकी ये बात देकर लीयू हसने लगता है अब लैनमो उसे पुछती है तुम्हें हसी किस बात पर आ रही है तो वो कहता है हसी मुझे इसलिए आ रही है कि मेरा भाई है उसका नाम लैनमो है वो बिल्कुल तुम्हारी तरह खाना काता है यहां लेन्मो फिर से गुसा हो जाती है यह मुझे भाई क्यों बुलाता है और बहुत जादा सैड भी और उसे कहती है ठीक है कोई बात नहीं और फिर यह दोनों घर वापस जाने लगते हैं रास्ते में लेन्मो को लीयू की बात याद आ रही थी लेन्मो उसे कहती है कि यह द्रेस तुम पर सूट नहीं कर रहा अरे यह द्रेस तो लड़कों के लिए बना है और इसके बाद लेन्मो उसे कहती है क्या मैं तुम से फ्रेंड़्शिप कर सकती हूँ लेन्मो उसे कहती है एकचुली में एक मसला भी है क्या तुम एक फिवर कर सकते हो लेन्मो कहती है कि जब भी मैं खर आती हूँ वापीस तो रास्ते में कुछ लड़के होते हैं वो मुझे तंग करते हैं तो मैं चाहती हूं कि तुम मुझे रोज आना स्कूल के बाद घर वापिस छोड़ कर आया करो। लियों ये बात सुनकर काफी हिरान था मगर जब लैनमो घर वापिस जा रही थी तो वो उससे कहता है पर रुको मुझे अपना नाम तो बताती जाओ और वो उससे कहती है मेरा नाम है ऐसी यहाँ लैनमो घर वापिस आ जाती है और बहुत जादा खूश हो जाती है वाओ एक बनकर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और ली यूभी एक ब्यूटिफल गल से बात करके बहुत जादा खूश होगा और जब उससे पता चलेगा कि ये मैं हूँ और फिर यहाँ वो रुक जाती है जब उससे पता चलेगा ये मैं हूँ तो वो बहुत सैड हो जाएगा और फिर इसी सैडनेस में वो परपल फ्लार का हेर कलिप अपने बालों से उतार देती है और जैसी वो से उतारती है वो वापिस से पहली वली लैनमो बन जाती है वो काफी ददा हिरान थी कि मैं फिर से पहले जैसी होगी और तब ही उसकी मामा उसे बिलाती है और उससे कहते है कि मुझे तुमसे एक बात करनी है तुम्हें कुछ बताना है तो जल्दी से नीचे आ जाओ यहां लैनमो बहुत परेशान हो जाती है क्या इससे सब कुछ पता तो नहीं चल गया और यहीं पर यह एपिसोड खतम हो जाती है अब नेक्स एपिसोड में हमें दिखाया जाता है कि लीजू से बताता है कि मुझे एक लड़की मिलेती और वो मुझसे कह रही थी कि क्या तुम मुझे रोज घर चोड़ कर आओगे तो लैनमो कहती है कि इतनी रात को तुमने मुझे बस यह कहने के लिए बुलाया है तो वो कहता है हाँ मैं तुमसे पूछना चाता था कि तुम्हें इस सबसे कोई मसला तो नहीं होगा तो लैनमो कहती है आरे नहीं मुझे इससे कोई मसला नहीं होगा मुझे जल्दी से उसके पास जाना है इसके बाद वो एक रूम में जाती है और वहाँ जाकर वो अपना मैजिकल क्लिप दुबारा पहनती है जिससे वो दुबारा से एक प्यारी सी लड़की में चेंज हो जाती है इस रूम में से बहुँ जाता लाइट बाहर आती है और यहां लैन्मो जब वापिस उसी प्यारी सी लड़की में चेंज होकर बाहर आती है तो सब लोग उसे देखकर हिरान हो जाते है यह कितनी प्यारी लड़की है वाओ इसके बाल कितने प्यारे है वहीं पर एक लड़का और एक लड़की खेड़े थे जसके पास लैन्मो जाकर उन से कहती है क्या तुम मेरे लिए लीजु को अंदर से ब्ला सकते हो और वो जाते हैं और जाकर लैजु से कहते है कि तुम्हें एक लड़की मिलने आई है जब ली यू विंडो में से लैनमो को पीछे से देखता है तो वो समझ आता है ये एजी आई है और जैसा कि उसने एजी से प्रामिस किया था उसे आज उसे घर जाते हुए ड्रॉप करना था अब जब ये दोनों घर वापिस जा रहे होते हैं तो लैनमो बहुत जादा खुश होती है वाओ मैं आज इसके साथ घर जाते हुए बहुत जादा खुश हूँ लेकिन साथ ही वो परेशान भी थी क्योंकि उसने आज से पहले कभी इतनी बड़ी हील वाले शूज नहीं पहनने थे इसलिए वो काफी ददद था गई थी और तब ही लीजू रुक चाहता है लेनमो उससे पुछते है कि क्या हुआ वो कहता है मैं कुछ भूल गया हूँ उससे पुछते है क्या भूल गे तुम तो वो कहता है कि मेरा भाई लेनमो मेरा वेट कर रहा होगा मैं उसके साथ भी तो घर वापिस जाता हूँ मुझे लगता है कि मैं बहुत जल्दी आगया उसे बताया भी नी वो अब तक मेरा वेट कर रहा होगा मुझे उसे फॉन करना चाहिए अब वो जैसे ही लैन्मो का नंबर डायल करता है क्योंकि वो अपने सेल को बहुत दूर पैंक देती है इसलिए ली यू जब काल करता है तो उसको आवाज नहीं आती उसके सेल की दूसरी तरफ एक प्यार सा डाग लैन्मो के फोन को उठाकर वहां से चला जाता है और लैन्मो चलाने लगती है कि मेरा फोन लेकर ये कहां जा रहा है और तब ही वो गिल जाती है अब ली यू उसे पुछता है कि क्या होवा तो लैन्मो कहती है कि कुछ नहीं मैंने जो शूस पहने होएं इसकी वज़े से मुझे काफी ज़ादा दर्द हो रही है लैन्मो क्लास्ट्रूम में उधास पैठी थी और तब ली लेन्चु आ जाता है और उसे जोर से थपड मारता है और रसने लगता है यहां लैन्मो उसे कहती है कि मुझे ऐसे मत मारा करो इसे दर्द होती है फिर ली यू से बताता है कि मैं एक प्यारी से लड़की से मिला क्या तुम उसे मिलना चाहोगी मुझे लगता है कि तुम भी उसे फ्रेंच्शिप करने में काफी खुश होगी लैन्मो कहती है कि मुझे उसे मिलने में कोई इंट्रस नहीं और तब ही उसे जोर से थपड़ मारती है मगर तब ही वहाँ पे एक और लड़की आती है जो कि लैन्मो का हाथ पकड़ लेती है और कहती है तुम आज फिर से ली यू को तंक कर रही हो इस लड़की का नाम लीटिंग है और ये भी इनकी ग्रेट की बहुत ही ज्यादा प्यारी लड़की है जो कि ली यू की काफी तारीफ करती है और जाहिर है वो अगर ली यू की तारीफ करती है तो उसे लैन्मो पसंद नहीं होगी अब लीटिंग आकर ली यू से कहती है कि मेरे एक फ्रेंड ने काफे ओपन किया है और मैं चाहती हूँ कि तुम भी आज रात को उनकी दीगी पार्टी में आओ इस पर लेग्यू कहता है हाँ हाँ मैं आओंगा और साथ में लेन्मो भी आएगी अब लेन्मो कहती है कि उसने मुझे इन्वाइट तो किया ने तो मैं कियो आओंगी मगर लेग्यू इन्सिस्ट करता है तो लेन्मो भी वहाँ जाने के लिए रेडी हो जाती है अब लेन्मो जब उस पार्टी में जाती है तो वो देखती है कि उन्होंने बहुत अच्छा इंतिजाम किया हुआ था यहाँ लेट यंग आती है और उससे कहती है लेन्मो तुम आ गई और लेटिंग के साथ एक खड़ी लड़की लेटिंग से कहती है कि यह तुम्हारी दोस्त है इसे तो यह भी नहीं पता कि इस पार्टी में आने के लिए इसे क्या वेर करना है और बागी सब लोग भी लैन्मो की ड्रेसिंग पर हस रहे थे लैन्मो काफी ज़दा उदास हो जाती है क्योंकि वो सब उसका मजाग बना रहे थे और लीटिंग की दोस्तों उसे कहती है कि तुम यहां से चली जाओ और जाकर अपना ड्रेसिंग सेंस चेंज करके आओ तो लीटिंग कहती है कि अब तो यह पाल्टी में आ गई है तो इसको ऐसा नहीं कहना चाहिए और पर लैन्मो से कहती है तुम्हें वापस जाने की जरूरत नहीं है लीटिंग भी वहाँ पर आया हुआ था और वो लैन्मो को बलाता है और उससे पूछता है कि तुम इतनी देर से क्यों आ गई हो मैं तो बहुत पहले आ गया था और फिर लैन्मो से कहता है कि यहां आओ मेरे पास बैठो वो उन सबसे कहता है कि चलो इस पार्टी को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम एक गेम खेलेंगे यहां लियू उसे पुछता है कि कैसी गेम तो यह उन्हें बताता है कि आप सबको एक कप दिया जाएगा आप सबको इस काफी कप से कुछ न कुछ करना होगा आप सब में कोई भी रांडम एक्शन कुछ भी कर सकता है और पिर अपने लेफ्ट पैटी लड़की के या लड़की को पास कर देना है आपको और इसके बाद क्या होगा यह तो आपको बाद में बताया जाएगा अब यह आदमी के कप ली यू को दे देता है ली यू एक स्पून लेता है उस कप के उपर मारता है और लैनमाओ को पकड़ा देता है यह सब ही कोई ने कोई एक्शन प्रफार्म करते हैं और उनके लेफ्ट में जो भी होगा उसे कप को पास कर देते हैं और लास्ट वन जो की इस सरकल में थी वो थी ली टैंग ली टैंग स्पून में थोड़ा सा केक लेकर कप में डाल देती है और अब यह आदमी कहता है कि आपकी गेम का एक फेस होवर हो चुका है और अब नेक्स्ट वेस में आपको ये करना होगा कि आपने कप के साथ जो भी किया वो ही सब कुछ अब आपको अपने लेफ्ट बैठे हुए के साथ करना होगा अब ली यू भी स्टेम प्रॉसेस रिपीट करता है जैसे कि उसने कप के उपर स्पून से मारा था ऐसे ही वो लैंड मौ का मारता है और सब हसने लगते है यहां लैंड मौ गयती है मेरा मजाक मत अड़ाओ मुझ पर मत हसो इन सबने कप के साथ जो जो किया था वो ही अपने लेफ्ट बैटे फ्रंट के साथ कर रहे थे और सब इसको बहुत ज़ादा इंज्जॉय कर रहे थे और लास्ट में फिर से ली टैंग की बारी आती है ली टैंग ने स्पून में थोड़ा से केक लिया था और कप में डाला और अब उसे ऐसा करना था कि उसे ली यू को वही केक खिलाना था वो तो काफी ज़ादा खुश थी मगर लैंड मॉब बहुत ज़ादा परेशान हो जाती है और यहीं पर यह एपिसोड एंड हो जाती है